चलते हैं अंगली खबर के और बठिंडा की गाउंधिपाली में रहने वाले एक व्यक्ति को खाली स्थान के नाम पर पत्र लिखकर और फोन करके 6 लाक रुपई की फिरोती मांगने वाले एक युवक को पुलिस ने गिरिफतार कर लिया है और पुलिस द्वारा उसके दो लाकियों की तलाश की जा रही है दीपक पारिक IPS SSP बठिंडा ने प्रेस कोस जानकारी देते हुए बताया कि गाउंधिपाली के रहने वाले एक व्यक्ति से 6 लाक रुपई की फिरोती मांगी गई है जांच करने पर पता चला कि एक अग्यात व्यक्ति गाउंधिपाली के लहने वाले जमिदार के घर में दाखिल हुआ और जमिदार के नौकर को एक पत्र दिया और कहा कि है पत्र अपने चाचा को सौंप दे नौकर ने घर के अंदर जाकर जमिदार को पत्र दिया जिस पर खालिस्तान जंदाबाद लिखा हुआ था और पत्र में 6 लाक रुपई की मांग की गई थी अगर पैसे नहीं दिये गए तो जमिदार और उसके परिवार को जान मान का खत्रा रहेगा आपर इचित व्यक्ति ने दोबारा फोन कर पैसे की मांग की जिस पर जमिदार ने पुलिस को शिकाय दी पुलिस ने जमिदार के बयान के अधार पर उपत उन्हें आरोपियों से फिरोथी मांगने की राय बना ली इंदीन अग्यात आरोपियों में से एक की पहचान करम सिंग और फनिक का निवासी धिपाली के रूप में की गई है और दो अग्यात व्यक्तियों को नामसद किया गया है बठिंडा से हर्मिंदर सिंग विनाश की पिंडे विच किसी दे करे जिड़े बन्दा की काम करता सी गा उन्हों एक बन्दा चिठी फड़ा के चला गया सी कुछ दिन पहला उस चिठी दे विच उन्हान ने जिदना किसी प्रोखालिस्तान जिड़े कोई और अगनाजिशन हों दी है ओदे बिहाफ ते इना तो फिर मंग करनी शुरू करती ता फिर सडे एस पीडी डीस पीडी सी आइडी टीम सी आइडी टीम सब्डिवेजननाले ओफिसर्स ते इना ने सारे ने मिलके इस बंदे नो नहीब कर ले ते गुत्ति दो सुल जी ता पता लगया कि ए जड़ा बंदा एक फड़ा गया करम सिंग उ बोर काम करन आये सी गे तो कि ना नो इस परिवार दे करदा पेद पता सी गा उनना दे कोल जी कोई पैसे पूसे सी गो ते बहरे जानकारी सी गी ता इसलिए इने प्लानिंग करके दो तिन बंदिया ने इस तरीकी दी फिरॉति दी मंग के थी ता इह में जड़ा इदी वो बंदे रंदे वो भी जल्दी फड़े जाए